Hello dear friends, बहुत सारे पेशेंट्स हमारी ओपीडी में आते हैं जिनके इस तरह के सिम्टम्स होते हैं, नीचे पेट में दर्द होना, कमर में दर्द होना, पेशाब का बार बार लगना, आपस में जो संबंध होते हैं उस वक्त दर्द होना, सफ़ेद पानी होना, जो माहवारी होती है उसकी अनियमितताएं होती हैं, किसी की जल्दी आती है, किसी की काफ़ी देर तक चलती है, माहवारी में दर्द होना। तो इन सारी समस्याओं के साथ जब मरीज़ आता है तो डॉक्टर अक्सर उनको बोलता है आपकी bacchedani mein sujan है। तो ये सूजन जो होती है उनको परेशान कर देती है कि इसका अब हम क्या करें, इसका क्या इलाज है, क्या ये दवाइयों से हो पाएगी या इसका हमें ऑपरेशन कराना पड़ेगा। इसके बारे में आज मैं इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करूंगी। अंत तक देखिए इस वीडियो को और लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मैं डॉक्टर मीनाक्षी गोयल। तो ये जो bacchedani की सूजन होती है ये दो तरह की सूजन होती है। एक होती है सूजन जो कि इन्फेक्शन के कारण होती है। इन्फेक्शन के क्या रीज़न होते हैं? इन्फेक्शन होता है ज़्यादातर इंटरकोर्स से, संभोग से, या फिर आपने अभी कॉपर टी लगवाई है, या आपकी D&C हुई है, या डिलीवरी हुई है, या कोई अबॉर्शन जो कि अपने आप हुआ है, या फिर उस परिस्थिति में भी इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं जब आपको बहुत ज़्यादा माहवारी आती है। तो इन वजहों से bacchedani में इन्फेक्शन हो जाता है। इन्फेक्शन के क्या सिम्टम्स होंगे? आपको सफ़ेद या पीले रंग का सफ़ेद पानी पड़ेगा जो कि बहुत ज़्यादा होगा, और आपके कमर और निचले हिस्से में बहुत ज़्यादा दर्द होगा। और ऐसे मरीज़ अक्सर ये भी कंप्लेन करते हैं कि उनकी माहवारी बहुत ज़्यादा आती है और माहवारी के वक्त भी दर्द होता है, आपस में जब संभोग करते हैं तो दर्द होता है। तो इन्फेक्शन का इलाज एंटीबायोटिक है, उसका आपको पूरा कोर्स करना होता है, अपने डॉक्टर को दिखाकर ही ये कोर्स करना है। किसी के एक एंटीबायोटिक अगर ठीक नहीं काम कर रही है तो उसकी एंटीबायोटिक बदल के दी जाती है। अगर किसी को खाने वाली दवाइयों पर आराम नहीं आ रहा है तो इंजेक्शन्स भी लगाए जाते हैं। इस पे कई और भी तरह का इलाज हम करते हैं, जैसे नीचे से सेक करना, इस तरह का इलाज भी उपलब्ध है। bacchedani के इन्फेक्शन में नॉर्मली ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ज़्यादातर ये इलाज दवाइयों पे पूरा हो जाता है। दूसरी जो कंडीशन होती है जिसे bacchedani की सूजन कहा जाता है आम भाषा में, वो होती है एडिनोमायोसिस। एडिनोमायोसिस में bacchedani का जो साइज होता है वो बढ़ जाता है, जो कि 2 गुना, 3 गुना, 4 गुना, कई बार बहुत गुना बढ़ जाता है और bacchedani आपकी काफ़ी ज़्यादा बड़ी भी हो सकती है। ये bacchedani हर डायरेक्शन में जो bacchedani की जो वॉल होती है नॉर्मली 2 सेंटीमीटर की होती है, वो bacchedani की वॉल फूल जाती है। उसकी वजह से माहवारी बहुत अधिक आना, माहवारी लगातार चलना, या माहवारी जल्दी जल्दी आना और माहवारी में बहुत ज़्यादा दर्द होना, ये इसके प्रमुख लक्षण है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि सिर्फ माहवारी ज़्यादा आने की दिक्कत होती है, दर्द नहीं होता। या फिर कभी ऐसा भी होता है कि आपके निचले हिस्से में बहुत ज़्यादा दर्द है, कमर में दर्द है जो कि लगातार बना हुआ है। तो ये सारे रीज़न रहते हैं और सिम्टम्स रहते हैं एडिनोमायोसिस में।
एडिनोमायोसिस बहुत ही कॉमन बीमारी है। 40 के बाद जब महिलाओं के ज़्यादातर माहवारी की दिक्कत आती है तो ये एक प्रमुख रीज़न रहता है माहवारी की अनियमितताओं के लिए। और जब हम ऑपरेशन करते हैं तो 70% पेशेंट में यही बीमारी पाई जाती है। अब इस बीमारी में क्या इलाज है? क्या ऑपरेशन ही इलाज है या इसको दवाई के जरिए भी ठीक किया जा सकता है? तो ये डिपेंड करता है कि आपकी bachchedani का और साइज़ क्या है, आपके सिम्टम किस प्रकार के हैं। अगर आपकी bachchedani का साइज़ नॉर्मल है, बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा हुआ है, तो इसमें और आपको सिर्फ माहवारी के वक्त ही जैसे अगर ज़्यादा दिक्कत होती है तो कुछ दवाइयाँ दी जाती हैं जो आप माहवारी के वक्त ले सकते हैं। लेकिन अगर आपकी दिक्कत सारे टाइम आपको पूरे महीने ही पेट में दर्द होता है, इन केसेस में ऑपरेशन कराना पड़ सकता है। हालांकि ऑपरेशन करना है या दवाइयाँ देनी है, इस बात का फैसला मरीज़ को देखकर ही किया जाता है, क्योंकि हर मरीज़ की दिक्कतें अलग होती है, बीमारी की सीवियरिटी अलग होती है, तो उस हिसाब से डिसाइड किया जाता है। अब अगला क्वेश्चन ये है कि क्या कोई ऐसी दवाई नहीं आती जिससे एडिनोमायोसिस ठीक हो जाए? तो कुछ एक दवाइयाँ आती हैं मार्केट में जिसको हम इनमें दे सकते हैं पेशेंट्स में जो एडिनोमायोसिस के होते हैं, लेकिन वो उतना ही काम करती हैं जितना पेशेंट दवाई लेता है। तो इसमें कुछ हार्मोनल पिल्स भी दी जाती है। सपोज पेशेंट की उम्र कम है और उसको हम ऑपरेशन नहीं करना चाहते हैं, जैसे लेस देन 40 इयर्स में हम प्रेफर नहीं करते ऑपरेशन करना, तो उन कंडीशंस में दवाइयाँ देते हैं। खाने वाली हार्मोन्स की पिल्स भी दी जाती हैं या फिर कुछ और मेडिसिन्स भी आती हैं जो दी जाती हैं। और इसमें तीसरा एक और उपाय भी होता है जिसे कहते हैं हार्मोनल कॉपर टी। ये भी कई ब्रांड्स की अवेलेबल होती है। तो ये गर्भाशय में अंदर लगाई जाती है, जिससे कि माहवारी की दिक्कत में 70 से 80% केसेस में आराम आ जाता है और ऑपरेशन की जो ज़रूरत है उसको टाला जा सकता है। लेकिन जो ये बीमारी है एडिनोमायोसिस, ये आपके जब तक पीरियड्स चलते रहते हैं, यानी कि 50-52 की एज, जब तक आपको मेनोपॉज नहीं होता तब तक पेशेंट्स को या फिर आप सबको दिक्कत करती है। उसके बाद पीरियड्स जाने के बाद इसमें कोई और दूसरी बीमारी होने के या कुछ कोई और बड़ी बीमारी हो जाएगी, उसके चांसेस बहुत कम होते हैं। एडिनोमायोसिस होने के क्या रीज़न होते हैं? एडिनोमायोसिस ज़्यादातर उन फीमेल्स में होता है जिनकी बहुत ज़्यादा डिलीवरीज हो रखी हैं, बहुत ज़्यादा अबॉर्शंस हो रखे हैं, DNCs हो रखी हैं, या फिर बहुत ज़्यादा उनकी कोई bachchedani के ऑपरेशंस हो रखे हैं, तो इस कंडीशन में एडिनोमायोसिस होता है। एडिनोमायोसिस होने का क्या अंदर से फिजियोलॉजी चेंज होती है जिसकी वजह से एडिनोमायोसिस होता है, इसको मैं आपको बताती हूँ एक मॉडल के रूप में। जैसे ये हमारा गर्भाशय है, इसकी ये अंदर वाली लेयर है, इसको हम एंडोमेट्रियम बोलते हैं, और ये जो इसकी वॉल होती है इसको मसल लेयर बोलते हैं, मायोमेट्रियम, और जो बाहर वाली लेयर है इसको सिरोसा बोलते हैं। तो जो अंदर वाली लेयर होती है एंडोमेट्रियम, जब ये अंदर ये मसल लेयर में ग्रो करने लग जाती है, जिसकी वजह से ये जो मसल लेयर है वो काफ़ी ज़्यादा मोटी हो जाती है।
और उसको हम एडेनोमायोसिस कहते हैं। और ये बहुत ही पेनफुल कंडीशन है। पीरियड्स में कई बार बहुत ही सीवियर पेन होता है इसकी वजह से, क्योंकि ये जो एंडोमेट्रियम है इसको शेड होना था पीरियड्स में, वो मायोमेट्रियम में ब्लीड करती है, मसल के अंदर उसमें ब्लीडिंग होती है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा पेन होता है। तो ये रीज़न है एडिनोमायोसिस। कभी एडिनोमायोसिस एक ऐसी बीमारी है जो ज़्यादातर 40 साल के बाद होती है, लेकिन कभी कभी ये 20s और 30s में भी देखी जाती है। तब अगर ये बीमारी होती है तो फिर क्या प्रॉब्लम हो सकती है? इन that case adenomyosis की वजह से भी कंसीव करने में मुश्किल होती है, या कंसीव हो जाए तो अबॉर्शन होने के रिस्क रहते हैं, प्रीटर्म डिलीवरी के रिस्क रहते हैं, ये सारी प्रॉब्लम्स होने के चांसेस रहते हैं। इसके लिए आप ज़्यादा बचाव नहीं कर सकते, लेकिन कोशिश करिए कि अनवांटेड प्रेगनेंसी ना हो, बार बार आपको अबॉर्शंस ना कराने पड़े। जैसे कई बार पेशेंट्स बार बार एमटीपी किट्स खाते हैं तो उससे ये एडिनोमायोसिस जैसी बीमारियां बाद में आगे चल के बन सकती हैं, तो वो सारी चीज़ें आप अवॉइड कर सकते हैं। I hope आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा हो। आप इसे प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए, अपने जो भी क्वेश्चन है आप हमसे शेयर करिए और आपकी जो भी रिएक्शंस है वो भी प्लीज़ शेयर करिए। Thank you so much.